ये गाइज अल्कम बैक टू मैं चैनल तो आज मैं परोगी साथ लेकर आएगू ब्रेकफास्ट के लिए बहुत ज़ादा चटपटा मसालेदार आलू मसाला टोस्ट ये टोस्ट बहुत ज़ादा क्रिस्पी बनकर तियार होता है और सभी को बहुत ज़ादा पसंद आता है और सब्कतनल कि मुल्त से आलू को अच्छे से मेश कर ले रही हूं यहां पर मैं यह आफ्म-शल्रल उर्डों को पावडर बैड़ गया है। आदी चमच धन्या पाउडर आदी चमच गरम मसाला मसाले अब अपने टेस्ट रिकॉर्डिंग कम या ज्यादा कर सकते हैं यह मैंने एक बारी कटके हुई हरी मेट चली है और अभी मैं इसमें डाल लें हूँ एक नीबू का रस आप नीबू की रस की जगे पर आमचुर पसंद नहीं है तो आप इसकी जगे पर कुछ भी ना डालें और अभी अब सबीची जगों कर लेंगे अच्छी से मिक्स तो अब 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 आ यह आप आलो का मसाला हमारा बनकर तियार है इसे रख देते हैं साइट में और मैंने आप लिए एक प्ल राइस और इसके पर हम लगाएंगे बटर तो बटर मैं इसलिए लगा रहे हैं कि हम इसकी पर हरी चटनी लगाएंगे तो जब हम हरी चटनी लगाएंगे तो बटर लगाने से जो ब्रैड है वो चटनी को सूप नहीं करेगा तो इसलिए मैंने इस पर बटर लगाया है और तो आभे में इसके उपकर लगा रहीजिए हरी चटनी अब मैं इसके उपकर लगाऊँगी मसाला तो इस जो आलू का मसाला है थी हम देर किया था वह लगा रहीटे कर? पूरी प्रेट पर अच्छे से लगा लेंगे हम ये अलु का मसाला तो ब्रेट पर आलो का मसाला अच्छे से लगा लिया है और चलते हैं ब्रेट को टोस्ट करने के लिए तो इसको टोस्ट करने के लिए मैंने आपर एक तबा लिया है और इस पर मैं लगा रहे हुए बटर बटर लगाने के बाद अब जो हमने ब्रैट लिया है उसको नीचे से ब्रैट वाली जो साइड है उसको नीचे रखकर इसको टोस्ट कर लेंगे तो एकदम लू फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन हुने तक हम ब्रैट को कर लेते हैं नीचे से टोस्ट और उपर भी बटा लगा देते हैं थोड़ा सा क्योंकि हम इसे आलो वाली साइट से भी टोस्ट करने वाले हैं नीची से टोस्ट हो गया है अब हम इसे पलट करके दूसरी साइट से भी कर लेते हैं ये दिखे कितना क्रिस्पी हमारा जो ब्रेड है वो हो गया है और इसे हम पालवाली साइट से भी अच्छी से टोस्ट कर लेते हैं गैस का फ्लेम लोग ही रखेंगे तो ये मैंने आप पर इसे कर लिया है टोस्ट दौनों तरफ से अच्छी से टोस्ट हो गया है और अब हम इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में अब हम इसके उपर लगाएंगी इमली की चटनी तो ये एक चमच इमली की चटनी और ये एक चमच हरी चटनी अब मैं इसके उपर डालूँगी प्यास तो ये मैं बाई कट करकर प्यास ली थी वो इसके उपर डाल देते हैं बारिक कटावा टमाटर बारिक कटावा धनिया और हम इसके उपर डालेंगे थोड़े से नमकिन से तो पस हमारा जो आलू मसाला टोस्ट है वो बनकर तियार है आप इसे ओपन सेंविच भी बोल सकते हैं तो अगर आपको मेरी ये ब्रेकफास्ट की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा वीडियो को लाइक कीजेगा और कमेंट करके मुझे ज़रू बता है कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी तो तब तक लिए थेंकी फ्रेंज बाए बाए आप मिलते हैं नेक्स रेसिपी के साथ प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर देखी के साथ